हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट टेन वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट टेन वीडियो में प्रश्नावली 5 C पे और क्वेश्चन नंबर है सिक्स का वन। कह रहा है आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग ज्ञात कीजिए। चलिए तो हम लोग पहले लिख लेते हैं कि आठ के प्रथम पंद्रह गुणज कौन कौन से होंगे। आठ के प्रथम पंद्रह गुणज, तो मैं गुणज की गुणज की बात करूं यानी कि मल्टीपल, ठीक है, तो आठ का मल्टीपल कौन कौन सा होगा? आठ होगा, सोलह होगा, चौबीस होगा, यही सब ना होगा। कहां तक ले जाना है आपको? पंद्रह पदों तक इन सब का योग निकालना है। तो यहां हम लोग देख रहे हैं प्रथम पद ap में दिख रहा है, प्रथम पद आपका आठ हो जाएगा। सार्व अंतर यानी डी सोलह में से घटा देंगे आपका आठ, तो डी भी आपका क्या आ जाएगा? आठ आ जाएगा। अच्छा, पदों की संख्या तो पंद्रह पदों तक कहा रहा है, पदों की संख्या आपकी क्या है? पंद्रह है। और हम लोग हमें क्या करना है, इसके पंद्रह पदों पंद्रह गुणजों का योग निकालना है ना जी। तो यहाँ पे लिखेंगे एस एन बराबर में एन बाई टू ब्रैकेट के अंदर two A plus N minus one into D, यही ना होता है जी फॉर्मूला। चलिए तो एस पंद्रह क्या हो जाएगा, पंद्रह बट्टा दो ब्रैकेट के अंदर टू ए के जगह पे आपका आठ प्लस एन के जगह पे पंद्रह माइनस वन और डी के जगह पे आपका आठ। चलिए आगे सॉल्व करते हैं, चलिए देखते हैं क्या होता है। पंद्रह बट्टा दो ब्रैकेट के अंदर क्या हो जाएगा, यहाँ सोलह आ जाएगा प्लस यहाँ घटाएंगे तो चौदह हो जाएगा ना जी, और चौदह में आठ से गुना कर दोगे तो एक सौ बारह। तो पंद्रह बट्टा दो और गुना में यहाँ जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, तो यहाँ देखो छः दो आठ एक एक दो एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। दो से इसको काट देते हैं, कितना बार में कटेगा यहाँ पर, तो छः चार चौंसठ बार में कट जाएगा। तो पंद्रह में चौंसठ से गुना कर देंगे तो पंद्रह चौका साठ, छः बचेगा आपका, और पंद्रह छक्का नब्बे और छः कितना हो जाएगा छियानवे, यानी कि नौ सौ साठ यहाँ से योगफल आ जाएगा। चलिए अब इसका सेकेंड नंबर देखिए, कह रहा है कि जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। तो लिखेंगे जीरो और पचास के बीच विषम संख्याएं कौन कौन सी होंगी विषम संख्याएं, तो आपकी जो विषम संख्याएं होंगी क्या होगा, एक होगा, तीन होगा, पांच होगा, सात होगा, नौ होगा, ये कहां तक चला जाएगा, उनचास तक। चलिए तो यहां हम लोग मान लेते कि माना ये ap के रूप में दिख रहा है ना, माना ap में कुल एन पद है, ठीक है, इसमें कितने पद है, कुल एन पद है, हम ये मान लेते हैं, ठीक है। अब देखिए तो इसका प्रथम पद, प्रथम पद यानी कि ए वन हो जाएगा, सार्वंतर, सार्वंतर यानी कि डी क्या हो जाएगा, दूसरे पद में से पहला पद घटा लेते हैं, दो आ जाएगा। चलिए तो चूंकि ap में कुल n पद हैं तो इस AP का nवा पद क्या होगा, तो इस AP का nवा पद आपका उनचास हो जाएगा। A plus N minus one into D बराबर में उनचास। ए का मान कितना है एक प्लस एन माइनस वन और डी का मान है दो बराबर में उनचास। आगे सॉल्व करते हैं, यहीं पे कर देता हूं मैं। एन माइनस वन इंटू में टू बराबर में उनचास में से एक घटा देंगे तो N minus one into two बराबर में यहाँ कितना जाएगा अड़तालीस। तो एन माइनस वन बराबर अड़तालीस में हम लोग क्या करेंगे दो से भाग कर देंगे चौबीस, एक जाके उधर जुड़ जाएगा यानी कि पच्चीस आ जाएगा। इनका मान क्या आ जाएगा पच्चीस। हमें इनका योग निकालना था तो एस एन वाला फॉर्मूला जानते हैं, N by two A plus A N, इससे काम चल जाएगा। तो एन का मान है पच्चीस बटा में दो, अच्छा ए का मान ए वन है और ए एन का मान है फोर्टी नाइन, पच्चीस बटा दो और यहाँ ये जुड़ेगा तो पचास, इससे काट देंगे पच्चीस बना पच्चीस में पच्चीस से गुना होगा छह सौ पच्चीस हमारा योगफल आ गया। समझ गए। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, कह रहा है किसी समांतर श्रेणी के कुल पदों का योगफल एक सौ छत्तीस है, सार अंतर चार तथा अंतिम पद जो है इकतीस है, श्रेणी के पदों की संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे मैं मान लेता हूं, माना श्रेणी में कुल n पद है, है ना, जिसका प्रथम पद जिसका प्रथम पद a तथा सार्वंतर तथा सार्वंतर d है। ठीक है, प्रथम पद तो दिया नहीं है, सार्वंतर d का मान यहाँ पे चार दिया है। अंतिम पद यानी कुल पद n है तो अंतिम पद nवा पद हो जाएगा, वो क्या है इकतीस, और कुल पदों का योगफल यानी एस एन जो दिया है एक सौ छत्तीस दिया है। चलिए, तो हम लोग यहाँ देख रहे हैं कि ए एन का मान इकतीस दिया है, तो इसका फॉर्मूला आप जानते हो ना, A plus N minus one into D. चलिए, ए का मान नहीं है, एन का भी मान नहीं है, केवल डी का मान है यहाँ चार, इसको गुना करते हैं A plus four N minus four बराबर में इकतीस, तो ये जाके उधर जुड़ेगा, ये जाके उधर घट जाएगा, तो ए का मान क्या आ जाएगा, ये जाके जुड़ेगा तो पैंतीस माइनस का फोर एन, इसको समीकरण एक मान लेते हैं। और हमारे पास योगफल जो दिया है वह कितना दिया है एक सौ छत्तीस दिया है, तो हम इसका फॉर्मूला जानते हैं एन बाई टू ब्रैकेट में ए प्लस अंतिम पद बराबर में एक सौ छत्तीस लिख सकते हैं ना, एस एन का फॉर्मूला ये। चलिए, एन का मान तो हमें नहीं पता है, ए का वैल्यू यहाँ पे है पैंतीस माइनस का फोर एन और एनवा पद जो है यहाँ पे क्या है वो इकतीस है बराबर में एक सौ छत्तीस। ये कैसा हमने लिखा, तो लिख सकते हैं घेर के कि समीकरण एक से ऐसा हुआ।
चलिए आगे सॉल्व करते हैं। एन बाई टू ब्रैकेट के अंदर इसको इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, छियासठ हो जाएगा और माइनस का फोर एन बराबर में एक सौ छत्तीस। ठीक है, अंदर से दो कॉमन कर सकते हैं या डायरेक्ट भी गुना करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो दो कॉमन करिएगा, तैतीस, ठीक है, और माइनस का दो एन बराबर में एक सौ छत्तीस, ये दो से दो कट जाएगा। चलिए अब इसमें इससे गुना कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, तैतीस एन माइनस का टू एन स्क्वायर बराबर में एक सौ छत्तीस। ठीक है, चलिए अब देखो इसके बाद यहाँ पे माइनस का टू एन स्क्वायर प्लस का थर्टी थ्री एन और माइनस का एक सौ छत्तीस बराबर जीरो। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं ना, माइनस वन से गुना कर देते हैं तो टू एन स्क्वायर माइनस का तैंतीस एन हो जाएगा और प्लस का एक सौ छत्तीस बराबर में जीरो। तो चलिए यहाँ गुणनखंड करते हैं, टू एन स्क्वायर माइनस का सोलह एन माइनस का सत्रह एन और प्लस का एक सौ छत्तीस बराबर में जीरो। तो यहाँ देखो ना, इसमें गुना होगा इन दोनों में तो इनके गुणनफल के बराबर हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा, दोनों माइनस का है। यहाँ कॉमन करते हैं टू एन, एन माइनस कितना बचेगा आठ, और यहाँ माइनस का क्या कॉमन हो जाएगा, यहाँ पर सत्रह कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ एन बचेगा और माइनस का देखो एक आठ बचेगा। चलिए दोनों ब्रैकेट में सेम आ गया तो एन माइनस आठ कॉमन कर लेंगे तो टू एन माइनस में सत्रह, अलग अलग यहाँ से कर देते हैं। ठीक है, तो एन माइनस आठ बराबर में जीरो और टू एन माइनस सत्रह बराबर में जीरो, तो एन का मान यहाँ से आठ और यहाँ टू एन बराबर में प्लस का सत्रह, एन बराबर में सत्रह बटा दो। चूंकि एन का मान यानी पदों की संख्या, एन का मान एक धनात्मक पूर्णांक के रूप में ही होगा, धनात्मक पूर्णांक ही होगा, धनात्मक पूर्णांक होगा। ठीक है, इसलिए पदों की संख्या क्या हो जाएगी, पदों की संख्या, और पदों की संख्या कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। समझ गए, ये सत्रह बट्टा दो नहीं हो सकता है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, दर्शाइए कि A one A two A three dot dot A N से एक समांतर श्रेणी बनती है यदि ए नीचे दिए हुए अनुसार परिभाषित है। ठीक है, और साथ ही प्रत्येक स्थिति के प्रथम पंद्रह पदों का योग भी निकालना है। चलिए देखते हैं, हमें इसका ap पहले ज्ञात करना होगा, है ना जी, और उसके बाद पंद्रह पदों तक का योग भी निकालना है। चलिए, तो हमारे पास एन बराबर में दिया है थ्री प्लस फोर एन। मैं क्या कर रहा हूँ, इसके कम से कम तीन पद निकाल लेते हैं और चेक कर लेंगे सार और तो समान होगा। तो ap के ap है ना, ap को परिभाषित करते हैं पता चलेगा। वन रखो, three plus four into one, तो तीन प्लस चार सात आ जाएगा। दो रखो तो यहाँ पे हो जाएगा तीन प्लस चार गुना दो, तो तीन प्लस आठ ग्यारह हो जाएगा। ठीक है, थ्री रखो, तीन प्लस चार गुना तीन, तो क्या हो जाएगा, तो आपका यहाँ से तीन प्लस बारह, बारह और तीन पंद्रह हो जाएगा। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं, अगर मैं सार्वंतर की बात करूँ तो सार्वंतर A two minus A one ले सकते हो या A three minus A two भी ले सकते हो, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे ग्यारह में से तीन घटा, सात घटा दिए तो आपका चार आ गया, और यहाँ पे देखो आप पंद्रह में से ग्यारह घटा देते हैं, यहाँ पे चार, सारा अंतर समान हो रहा है, इसलिए यहाँ पे लिख सकते हैं कि ये आपके जो है seven eleven fifteen A P में है, और इसका मतलब कि ये जो एन दिया गया है ये ap के पदों को परिभाषित कर रहा है, और इसके साथ ही प्रत्येक स्थिति में पंद्रह पदों तक का योग निकालना है, पंद्रह पदों तक का योग। तो ए और डी हमें पता ही चल गया है, ए का मान यानी प्रथम पद हमें पता है, प्रथम पद लिख सकते हैं यहाँ पे, प्रथम पद ए जो है आपका क्या हो गया सात, और सार्वंतर, सार्वंतर की बात करें यानी डी के मान की बात करें तो डी कितना है, तो डी यहाँ पर हमारा चार है, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, पंद्रह पदों तक का योग। तो एस एन बराबर जानते हैं ना formula, N by two bracket में two A plus N minus one into में डी, यही ना होता है। चलिए इस पे रख देते हैं, आ जाएगा। चलिए, तो आपका पंद्रह, एस पंद्रह निकालना है हमें, पंद्रह पदों तक का योग निकालना है ना, पंद्रह बट्टा दो ब्रैकेट में टू, ए के जगह पर आपका कितना है सात, एन के जगह पंद्रह माइनस वन और डी के जगह पर चार, पंद्रह बट्टा दो ब्रैकेट में सात दूना चौदह हो जाएगा, यहाँ घटाएंगे चौदह, चौदह में चार से गुना करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा पंद्रह बट्टा दो और गुना में यहाँ पे देखो ना, इसको चौदह में चार से गुना करके चौदह फिर जोड़ लेंगे तो सत्तर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से इसको काट सकते हैं पैंतीस बार में, पंद्रह पचे पचहत्तर, सात बचेगा, और पंद्रह तिया पैंतालीस और सात बावन हो जाएगा, पाँच सौ पच्चीस यहाँ से आ जाएगा पंद्रह पदों तक का योग। चलिए अगला देखते हैं, इसका सेकंड नंबर उसी टाइप का क्वेश्चन है। ए एन का मान दिया है नाइन माइनस फाइव वन, तो यहाँ पे वन रखते हैं, nine minus five into one, तो नौ में से पाँच गया आपका चार आ जाएगा, ठीक है। चलिए दो रखते हैं, नौ माइनस पाँच गुना दो, तो नौ में से दस घटा लेंगे तो माइनस का एक आ जाएगा। तीसरा पद निकाल के देखते हैं, नौ माइनस पाँच गुना तीन, तो नौ में से पंद्रह घटा लेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस का छः आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ चेक करेंगे सारा अंतर निकाल के कि ap के पद हो रहे हैं कि नहीं है।
सार्वंतर की बात कर लेते हैं, यानी डी की। तो A two minus A one ले लीजिए, या डी बराबर में A three minus A two भी ले सकते हैं। तो यहाँ हो जाएगा एक में से घटा देंगे, माइनस एक में से घटा देंगे चार को, तो माइनस पाँच आ गया, माइनस छः में से घटा देंगे माइनस एक को, तो माइनस छः और प्लस का एक, यानी कि यहाँ भी माइनस पाँच, दोनों जगह सारा अंतर समान आ गया, इसलिए ap में है ना जी, इसलिए कह सकते हैं कि चार माइनस एक माइनस छः ये जब क्या है ap में है। अच्छा, इसके पंद्रह पदों तक का योग, तो प्रथम पद क्या है यहाँ पे, प्रथम पद चार, सार्वंतर, सार्वंतर की बात करें तो सार्वंतर डी जो होगा वो आपका कितना है, माइनस का पाँच है। पदों की संख्या पंद्रह पदों तक का ना जी, पदों की संख्या, पदों की संख्या, तो पदों की संख्या कितनी है आपकी पंद्रह है। हमें एस एन निकालना है, तो चलिए हम इसका अब एस एन निकाल देते हैं। तो एस एन बराबर होता है एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D, यही ना होता है आपका। चलिए सॉल्व करते हैं यहाँ पे मानों को रख के, एन का मान पंद्रह बट्टा में दो ब्रैकेट में टू, ए का मान है आपके पास चार प्लस एन के जगह पे पंद्रह माइनस वन और डी के जगह पे है माइनस का पाँच। पंद्रह बट्टा दो ब्रैकेट के अंदर चार दूना यहाँ आठ हो जाएगा, प्लस यहाँ पे देखो घटेगा तो चौदह, चौदह में माइनस पाँच से गुना करना है, तो पंद्रह बट्टा दो गुना में यहाँ पे देखो क्या होगा, ये माइनस का सत्तर होगा, चौदह पाँच माइनस सत्तर और आठ उसमें जोड़ देंगे तो माइनस का चौ माइनस का बासठ आ जाएगा। इसे काट देंगे इकतीस बार में, इकतीस से गुना करते हैं पंद्रह में, तो माइनस का कितना आ जाएगा, पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, पंद्रह तीन पैंतालीस और एक छियालीस, चार सौ पैंसठ माइनस का। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, कह रहा है ऐसे प्रथम चालीस धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए जो छः से विभाज्य है। तो छः से विभाज्य धन पूर्णांक कौन कौन से होंगे, धन पूर्णांक, ठीक है, कौन कौन से होंगे जी, छः हो जाएगा, बारह हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, ये कहाँ तक, चालीस पदों तक का ना हमें योग निकालना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ना सिंपल है, प्रथम पद की बात करेंगे तो प्रथम पद यानी ए का मान आपका छः हो जाएगा। सार्वंतर की बात करेंगे यानी डी के मान की बात करेंगे तो बारह में से छः घटा देंगे, छः आ जाएगा। ठीक है, और पदों की संख्या, पदों की संख्या कितना पदों तक, तो चालीस पदों तक। ठीक है, चलिए तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं एस एन निकालने के लिए, एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D, यही ना होता है जी। तो एन के जगह चालीस और बट्टा में दो ब्रैकेट में टू, ए के जगह पर छः प्लस एन के जगह पे चालीस माइनस वन और डी की जगह पे क्या है आपके पास, डी की जगह पे छः है। चलिए अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। ये कट जाएगा आपके बीस बार में, बीस, छः दूना यहाँ बारह हो जाएगा और यहाँ घटाएंगे तो थर्टी नाइन होगा, उनचालीस और गुना में आपका क्या है छः है, तो बीस ब्रैकेट के अंदर बारह और प्लस यहाँ छः से गुना करेंगे उनचालीस में तो क्या आएगा यहाँ पर, तो आपका आ जाएगा छः नौ चौवन चार पाँच बचेगा, ठीक है, और ये आपका छः तिया अट्ठारह और पाँच तेईस, यही ना होगा। तो यहाँ पे हो जाएगा बीस गुना में इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा आपका दो सौ छियालीस, और बीस से गुना कर देंगे तो आ जाएगा फोर नाइन टू जीरो, योग आ गया आपका, समझ गया, four nine two zero. Question number दस देखिए, करेक्ट समांतर श्रेणी के पंद्रह पदों का योगफल शून्य है और उसकी यदि इसका चौथा पद बारह है तो बारहवां पद क्या होगा ये हमें निकालना है। तो मान लेता हूँ, माना AP का प्रथम पद, प्रथम पद ए तथा सार्व अंतर, सार्व अंतर डी है, ठीक है। अब आपके क्वेश्चन में क्या करा है, पंद्रह पदों तक का योगफल क्या है, शून्य है, ठीक है, यानी एस पंद्रह क्या है, जीरो है। तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं एस एन बराबर होता है एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D, ठीक है, ये होता है ना जी। तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या होगा, पंद्रह बट्टा दो ब्रैकेट के अंदर टू ए प्लस पंद्रह माइनस वन इंटू डी बराबर में जीरो, तो ये जाएगा भाग में जीरो हो जाएगा, बच जाएगा two A plus fourteen D बराबर में जीरो। यहाँ से आपका दो कॉमन करो, ए प्लस सेवन डी बराबर जीरो, ये जाएगा भाग में, तो ए प्लस सेवन डी बराबर क्या हो जाएगा जीरो, समीकरण एक मान लेते हैं। और चूंकि आपके पास कह रहा है कि इसका चौथा पद जो है ना वह बारह है, तो वो ए प्लस क्या हो जाएगा, ए प्लस थ्री डी बराबर में बारह। अब इन दोनों समीकरणों से ए और डी का मान नहीं निकाल सकते हैं, चलिए निकालते हैं। चलिए अब इसके बाद देखते हैं, तो समीकरण एक तथा समीकरण दो से, समीकरण दो से ए प्लस सेवन डी बराबर जीरो और ए प्लस थ्री डी बराबर में बारह। यहाँ माइनस चेंज साइन चेंज करते हैं, ये कट जाएगा, यहाँ पे फोर डी बराबर माइनस का बारह, ये जाएगा भाग में, तो डी का मान आ जाएगा माइनस का थ्री, तो डी का मान आ गया। अब डी का मान समीकरण एक में रख देते हैं, डी का मान समीकरण एक में रखने पर तो ए का ए प्लस सेवन डी बराबर जीरो ही ना है समीकरण एक, तो ए प्लस सेवन डी की जगह माइनस का थ्री। ठीक है, आगे सॉल्व करते हैं यहाँ पे ए माइनस इक्कीस बराबर जीरो यानी ए का मान क्या आ जाएगा, इक्कीस आ जाएगा। तो ए का मान इक्कीस आ गया, डी का मान माइनस थ्री, तो हमें इसका बारहवां पद ज्ञात करना था। तो बारहवां पद क्या होगा, ए प्लस में ग्यारह डी, ए का मान इक्कीस प्लस ग्यारह गुना डी का मान माइनस थ्री, तो इक्कीस माइनस का तैंतीस घटा देंगे तो यहाँ से आ जाएगा आपका माइनस का बारह, यही ना आएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, उस समांतर श्रेणी के प्रथम इक्यावन पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसके दूसरे और तीसरे पद क्रमशः यहाँ है। तो मैं मैं मान लूंगा, माना AP का प्रथम पद, देख रहे हैं ना जो हमने पिछले क्वेश्चन में किया था वही काम यहाँ कर रहा है, प्रथम पद ए और सार्वंतर डी है, इतना तो पहले मान लेते हैं क्योंकि हम लोग ए और डी का यहाँ यूज करेंगे ना जी। चलिए अब आपके क्वेश्चन में क्या कर रहा है, इसका दूसरा पद जो है ना AP का वह चौदह है, तो ए प्लस डी बराबर में चौदह एक समीकरण आ गया। और कह रहा है तीसरा पद जो है ना, तीसरा पद वह क्या है, वह है अठारह, तीसरा पद क्या है आपके पास अठारह है, तो ये ए प्लस टू डी हो जाएगा। अब इन दोनों समीकरणों से ए डी निकालेंगे तो प्रथम इक्कीस पदों इक्यावन पदों का योग नहीं निकल जाएगा जी। समीकरण एक तथा समीकरण दो से, तो ए प्लस डी बराबर चौदह है और दूसरा है आपका ए प्लस टू डी बराबर में अठारह, साइन बदलते हैं ये कट जाएगा, माइनस का डी बराबर में माइनस का चार, माइनस माइनस कट जाएगा, डी का मान क्या हो गया चार हो गया। डी का मान समीकरण एक में रख दे, समीकरण एक में रखने पर तो ए प्लस डी बराबर में है चौदह, ए प्लस डी का मान चार रखेंगे तो उधर जाके घट जाएगा तो ए का मान आ जाएगा दस। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ए का मान कितना गया दस आ गया और डी का मान आपके पास क्या आ गया चार आ गया। हमें इक्यावन पदों तक का योग निकालना है, तो चूंकि एस एन बराबर फॉर्मूला जानते हैं एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D, हमें एन के जगह पे क्या करना है इक्यावन रख देना है। चलिए, और ए और डी का वैल्यू हमने अभी निकाला है, तो इक्यावन पदों तक का योग निकालना है। तो इक्यावन बट्टा दो ब्रैकेट में टू, ए के जगह पे दस प्लस एन के जगह पे इक्यावन माइनस वन और डी के जगह पर चार, इक्यावन बट्टा दो ब्रैकेट के अंदर दस दूना बीस हो जाएगा और प्लस यहाँ घटाएंगे तो पचास, पचास में चार से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा दो सौ आ जाएगा। ठीक है, चलिए तो क्या हो जाएगा यहाँ पे इक्यावन बटा दो गुना में दो सौ बीस, इसको काट देंगे एक सौ दस बार में। चलिए अब इक्यावन में एक सौ दस से गुना कर देते हैं तो यहाँ से आ जाएगा फाइव सिक्स वन जीरो, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, कह रहा है यदि किसी समांतर श्रेणी का एमवा पद वन बाई एन और एनवा पद वन बाई एम है तो सिद्ध करिए कि एम एन पदों का योग यह होगा one by two M N plus one. तो मैं यहाँ मान लेता हूँ, माना ap का यानी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए तथा सार्व अंतर डी है, प्रथम पद ए है और सार्व अंतर डी है। अब आपके क्वेश्चन में कह रहा है कि एमवा पद वन बाई एन है, यानी कि a plus m minus one into में डी बराबर में वन बाई एन, ये आपका समीकरण एक बन जाएगा। उसी तरह से एनवा पद कह रहा है वन बाई एम है, तो यहां से हो जाएगा a plus n minus one into d बराबर में वन बाई एम, ये आपका समीकरण दो हो जाएगा। अब दोनों से ए और डी पहले निकाल लेते हैं, समीकरण एक तथा समीकरण दो से, ठीक है। चलिए तो हो जाएगा आपका a plus m minus one into d बराबर वन बाई एन, और दूसरा है आपका a plus n minus one into d equal to में वन बाई एम। चलिए साइन बदलते हैं, माइनस माइनस माइनस, ये कट जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा आपका m minus one into d minus का n minus one into d बराबर में one by n minus one by m. चलिए अब इसके बाद सॉल्व करते हैं, यहाँ से कॉमन कर लेते हैं तो डी को, तो m माइनस वन माइनस का n और ये माइनस माइनस प्लस का वन इंटू डी बराबर में, इधर एलसीएम ले लेते हैं, एम एन होगा एलसीएम, भाग करेंगे m जाके ऊपर गुना करेगा, इसमें भाग करेंगे n बचेगा, n जाके ऊपर गुना करेगा, यहाँ देखो वन से वन कट जाएगा, तो m minus n into d बराबर में m माइनस एन बटा में आपका एम एन, ये कट जाएगा, इससे ऊपर वन बचेगा, तो d का मान क्या आएगा वन बाई एम एन। तो लिखेंगे d का d का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक आपका ये रहा, क्या है आपका a plus m minus one into d बराबर में वन बाई एन, ठीक है, यही ना है आपका समीकरण एक। चलिए तो a plus m minus one into d की जगह वन बाई एम एन, यही ना, बराबर में वन बाई एन। चलिए आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ पर a प्लस इसमें इंटू करेंगे, इसमें से तो वन बाई एन होगा, इसमें इंटू करेंगे तो one by M N equal to one by n, ये कट जाएगा, उधर जाके ये प्लस का हो जाएगा वन बाई एम एन, ए का भी मान आ गया वही और डी का भी मान आ गया वही। हमें क्या निकालना है, इसका एम एन पद, एम एन पदों का योग बताना है, ठीक है। तो चलिए तो एस एम एन तो हम लोग जानते हैं, मैं साइड में फॉर्मूला भी लिख देता हूँ कि एस एन बराबर यानी एन पदों का योग एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D होता है, होता है ना। तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ हो जाएगा M N by two bracket में टू ए के जगह पे ये आएगा प्लस एन माइनस वन, तो एन के जगह यहाँ पे एम एन आएगा माइनस वन और इंटू में डी, डी के जगह वन बाई एम एन है। आगे सॉल्व करते हैं, एम एन बाई टू और यहाँ पे क्या आ जाएगा two by M N plus में इससे इंटू करेंगे तो वन और माइनस का वन बाई एम एन, यही ना हो जाएगा, दोनों से इंटू कर दिए। चलिए अब आगे देखिए, इसमें से घट जाएगा तो M N by two bracket के अंदर क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस में वन बाई एम एन, ठीक है। अंदर एलसीएम ले लिया जाए तो हो जाएगा आपका M N by two bracket के अंदर एलसीएम होगा एम एन आ जाएगा यहाँ एम एन प्लस वन, इससे ये कट जाएगा एक बार में, तो वन बाई टू ब्रैकेट के अंदर एम एन प्लस वन आपके एम एन पदों का योगफल हो गया। समझ गए? तो इस वीडियो को अब हम लोग यहीं पे एंड कर देते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका Bharati Bhawan, Bharati Bhawan Ravikant sir, Ravikant sir. और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे संबंधित नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in, Ravikant sir dot in. और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।